नमिश्कार BCN News के दिन विश्कारे करम में मैं दुशाप सभी का स्वागत करती हूँ भारती नौसेना का इतिहास बहादुरी के कई कारनामों से भरा पड़ा है जो हर पल देश की जनता को गौरवानवित वर रूमान शित करता है यो तो भारत में नौसेना की स्थापना पहली बार East India Company में अपने जहाजों की रक्षा के लिए 1612 मी की थी और 1950 में इसका पुनरघटन भी किया था लेकिन 1971 के बाद हर साल 4 दिसंबर की तारीक को भारती नौसेना दिवस के तोर पर मनाया जाता है हर साल 4 दिसंबर को भारती नौसेना दिवस 1971 के उस युद में पाकिस्तान पर मिली फतर की याद में मनाया जाता है जब भारती युद्ध पोतों ने पाकिस्तानी युद्धक जहाजों को निसना पूत कर दिया था दरसल बांगरादेश के मुक्तिस संग्राम के दौरान जब पाकिस्तान की और से भारती हवाई ठिकानों को निशाना बनाया गया तो भारत ने भी इसका पुर्जोर तरीके से चवाब दिया था पाकिस्तान की और से 3 दिसंबर 1971 की शाम को भारती हवाई ठिकानों पर हमली किये गया जिसके बाद 25 वी मिसाइल वेसल स्क्वाड राइंग को तीन मिसाइल युद्धपोतो, निर्गट, वीर और निपात को अधितम रफ्तार के साथ कराची की और भेजने का आदेश दिया गया युद्धपोत 4 दिसंबर की मधिरात्री से पहले ही पाकिसानी युद्धक जहाजों को निशाना बनाने में सफल रहे जिसके परिणाम सोरुप पाकिसानी विद्वसक खैबर, माइन स्वीपर मुहाफीस और MV विनस चैलेंजर के साथ-साथ कियारे के तेलक्षेत्रों को भी नश कर दिया गया कराची पर 7 और 8 दिसंबर को पशिमी सीमा से फिर हमला हुआ NIS विनाश ने चार मिसाइले दागी जिसने MV गल्व स्टार, MV हेरमेटन और PN टैंकर डक्का को नुकसान पहुचा और इस तरह भारते नवसिना ने पाकिसानी बलो पर विजय पाई उसी की याद में हर साल 4 दिसंबर को भारते नवसिना दिवस मनाया चाता है क्या कोई समाज किसी ऐसे घटना की कलपना कर सकता है जिसमें पते की मौत के बाद उसकी जीती जागती पतनी को जलने के लिए मजबूर किया चाए और इसे प्रता का नाम दे कर सही भी ठेराय चाए सती प्रता एक ऐसे ही कूप्रता थी जिसमें पते के निधन के बाद उसकी पतनी को उसकी चिता में जीती जी जोग दिया जाता था और भारत में व्याप्त स्कूप प्रता को खत्म करने का श्रिय अंग्रेज वायसराय विलियम बेंटिक को चाता है जिन्होंने 4 दिसंबर 1929 को सतीप्रता पर रोक लगा दी आजी के दिन भारत में सतीप्रता का अंथुआ था तब वायसराय लौड विलियम बेंटिक ने इसको प्रता पर रोक नगाने के लिए राचा राम मोहनराय को बुला कर उनसे मश्वीरा किया इस संबन में कानून बना कर सदा के लिए सतीप्रता को बंद कर दिया तिन दीन के भीतर हैं इस कानून का आदिश मजिस्ट्रेटों के पास भीज दिया गया इससे पहले राम मोहनराय सती के जाने की कुरूरता से बालिवस्था से ही परचित थे जब उनके बड़े भाय की विध्वा को उनकी आखों के सामने बलपरवक सती किया गया था अंग्रेश शासक इस प्रथा को बुरा मानते थे पर उनको डर था कि इसमें हस्तक शेप करने से शायद इस देश में और शान्ती फैल जाएगी और उनके सामराज के लिए एक बड़ा खत्रा पैदा हो जाएगा इसलिए उन्होंने पंडितों से सहमती लेकर ये आदेश दिया कि सती होनी वाली स्तरी से यह मालूम कर लिया जाए कि वह अपनी जचा से सती हो रही है या नहीं सती प्रथा के अलावा विलियम बैंटिक ने कन्या शिशुवत पर रोक लगाई थी उन्होंने भारतिय सेना में प्रचलित कोडे लगाने की प्रता भी खत्म कर दी थी पुरुष प्रथाय समाज में फैली ज्यादा तर कूप्रथाय महलाओ पर अन्याओ को बढ़ावा दीती है भारतिय समाज भी इसे अच्छुतान नहीं रहा और इसमें भी बहुत सी कूप्रथाय का वजूत रहा सतिप्रथा भी एक ऐसी ही कूप्रथा थी जिसमें पती के निधन के बाद उसकी पतनी को उसके चिता में जीते जीत जोग दिया चाता था भारत में व्याप्त इसकूप्रथा को खत्म करने का श्रिय अंग्रेज वाइसराय विलियम बैंटिक कूच जाता है जिन्होंने 4 दिसमबर 1929 को सतिप्रथा पर रोक लगा दी मोतिलाल हिंदि सिनेमा के अभीनेता थे उन्होंने हिंदि फिल्मे को मेलोड्रामाई सम्वाद अदागाई और अदाकारी की तंग गल्यों से निकाल कर खुले मैदान की ताजी हवा में खडा किया उन्होंने परक, वक्त, लीडर, देवदास जाकते रहू जैसे कई फिल्मों में काम किया 1950 की बाद मोती लाल ने चरितर नायक का चोला धारन कर अपने अद्बुत अभिने की मिसाल पेश की विमलराय की फिल्म देवदास में देवदास की शिराबी दोस चन्नी बाबु की रूल को उन्होंने लार्जे दन लाइफ का दरिशा दिलाया उनको फिल्म देवदास और परक के लिए फिल्म फेर सर्वश्रेश्ट सहायक अभिनेता का पुरस्कार मिला मोतिलाल का चन्म 4 दिसंबर 1910 को शिमला में हुआ था उनके पिता एक प्रक्याद शिक्षावीत थी बच्पन में उनके पिता का दिहान थो गया जिसके बाद उनकी चाचा ने उनका पालन पूशन किया मोतिलाल ने अपनी प्रारंबिक शिक्षा शिमला के अंग्रीजी स्कूल से प्राप की इसके बाद उन्होंने उत्तर प्रदेश और फिर दिल्ली में उच्छे शिक्षा खासल की कॉलेज छोड़ने के बाद वे बंबई में नौसेना में शामिल होने के लिए आये लेकिन बीमार होने के कारण परिक्षान नहीं दे पाए 1934 में 24 साल की आयो में उन्होंने सागर फिल्म कमपनी में शहर का जादू फिल्म के लिए नायकी भूमिका की पेशकश की गई बाद में उन्होंने सबीता देवी के साथ साथ कई सफल सामाचिक नाटक में विशेश रूप से डॉक्टर मधुरिका और कुलवधू में काम किया बीसेन न्यूज के दिन विशेश कारे करब में फिल्हाल इतना ही सेन और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहे ये बीसेन न्यूज नमशकार